टीम इंडिया के पूर्व क्रिकेट कप्तान और आईपीएल में चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी के खिलाफ मुसीबत में है। दरअसल उनके खिलाफ उनके दो पूर्व बिजनेस पार्टनर्स ने दिल्ली हाईकोर्ट में मानहानि का मुकदमा दायर किया है। मानहानि से संबंधित याचिका जस्टिस प्रतिभा एम सिंह के समक्ष 18 जनवरी को सुनवाई के लिए सूचीबद्ध है। इस मामले मुकदमा दायर करने वाले धोनी के दोस्त रहे और पूर्व बिजनेस पार्टनर मिहिर दिवाकर और उनकी पत्नी सौम्या दास ने कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के खिलाफ हर्जाना देने की मांग करते हुए दिल्ली हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। मिहिर ने कहा कि उनके खिलाफ धोनी की ओर से दुर्भावनापूर्ण बयान दिए गए, जो लीगल कंप्लेंट धोनी के खिलाफ दायर हुई है। उसने कहा गया कि धोनी द्वारा कथित तौर पर 15 करोड़ रुपए के कथित अवैध लाभ और 2017 के अनुबंध के उल्लंघन के संबंध में लगाए गए झूठे आरोपों के संबंध में वादी मिहिर दिवाकर और सौम्या दास की प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचाने से रोका जाना चाहिए। धोनी की ओर से रांची में दायर किया गया था केस। वैसे हाल ही में धोनी ने दिवाकर और दास के खिलाफ एक आपराधिक मामला दायर किया था। इसमें दावा किया गया था दोनों ने क्रिकेट अकादमियों की स्थापना के अनुबंध का पालन नहीं किया और 15 करोड़ रुपए की धोखाधड़ी की है, ऐसा धोनी के वकील ने बताया था। धोनी ने खेल प्रबंधन कंपनी अर्का स्पोर्ट्स के दो निदेशकों के खिलाफ रांची की निचली अदालत में मामला दायर किया था। धोनी की पक्षकारों ने कहा था कि उन्होंने क्रिकेटर की ओर से रांची की एक अदालत में अर्का स्पोर्ट्स के निदेशक मिहिर दिवाकर और सौम्या दास के खिलाफ भारतीय दंड संहिता की धारा 406 आपराधिक विश्वासघात और 420 धोखाधड़ी के तहत एक आपराधिक मामला दायर किया था। धोनी के करीबी दोस्त रहे हैं। मिहिर धोनी ने Arka sports and management limited के मिहिर दिवाकर और सौम्या के खिलाफ रांची कोर्ट में आपराधिक मामला दर्ज कराया था। मिहिर दिवाकर धोनी के करीबी दोस्त रहे हैं, वहीं वो उनके बिजनेस पार्टनर भी रहे हैं। 2017 में हुआ था धोनी संग समझौता। दरअसल मिहिर दिवाकर ने कथित तौर पर दुनिया भर में क्रिकेट अकादमी खोलने के लिए 2017 में महेंद्र सिंह धोनी के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए थे, पर दिवाकर समझौते में बताई गई शर्तों का पालन नहीं किया। इस मामले में अर्का स्पोर्ट्स को फ्रेंचाइजी का शुल्क भुगतान करना था, वहीं समझौते के तहत प्रॉफिट शेयर करना था, पर समझौते के सभी नियम और शर्तों की धज्जियां उड़ा दी गईं। धोनी की ओर से भेजे गए नोटिस। इसके बाद धोनी ने 15 अगस्त 2021 को अर्का स्पोर्ट्स से अथॉरिटी लेटर वापस ले लिया। उनको धोनी की ओर से कई कई कानूनी नोटिस भेजे गए, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। इसके बाद धोनी के वकील दयानंद सिंह ने दावा किया है कि अर्का स्पोर्ट्स ने उनके साथ धोखाधड़ी की है, जिससे उन्हें 15 करोड़ से अधिक का नुकसान हुआ है। तो दोस्तों, आपको यह वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए।